हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? मैं मैं तो अच्छी हूँ। आज मैं आपके लिए एक नई कहानी लेकर आई हूँ जो कि होगी हिंदी और इंग्लिश दोनों में। और आज देख लेते हैं हम कि आज की हमारी कहानी कौन सी है। आज की हमारी कहानी का है नाम the fox and the grapes. तो चलिए शुरू करते हैं। Once there was a clever fox. One day he did not get anything to eat, so he felt very hungry and went in search of food. He came to a garden where he saw bunch of ripe grapes over a tree. He wanted to eat the ripe grapes, but the grapes were hang- hanging very high. He jumped to get the grapes but failed. He tried again and again, but in vain. After many attempts, he realized that he that the grapes were out of his reach. He felt the he he left the place by saying, These grapes are sorrow. If I eat if I eat them, I will become sick. Moral: Clever people hide their weakness. Ripe grapes मतलब पके हुए अंगूर, सौरो मतलब खट्टे। अब हमने यह कहानी जो इंग्लिश में सुनी है स्टोरी, इस स्टोरी को अब हम हिंदी में भी सुनेंगे और समझेंगे कि आखिर यह कहानी है क्या। यह कहानी है एक चतुर लोमड़ी की। एक बार की बात है, एक चतुर लोमड़ी होती है और वह वह बहुत भूखी होती है और वह यहाँ वहाँ खाना ढूंढ रही होती है। उस दिन उसे कहीं पर भी खाना नज़र नहीं आता है, खाने नहीं मिलता है। वह खाने की तलाश में जब वह एक घूमते घूमते एक गार्डन में पहुंचती है तो वह एक अंगूरों का गुच्छा देखती है। राइप ग्रेप्स मतलब पके हुए अंगूर। R I P ripe, G R E P E S grapes, ripe grapes मतलब पके हुए अंगूर देखती है वो, और वह उसे खाने के लिए लालायित हो जाती है। मतलब उसका मन करता है कि वह उन पके हुए अंगूरों को जल्दी से खा ले। फिर जब वह उन पके हुए अंगूरों को खाने की कोशिश करती है तो वह उसे खा नहीं पाती है। क्यों? क्योंकि वह बहुत ऊपर लटके हुए होते हैं।
और वह कूद कूद कर बार बार उस उन अंगूरों को खाने की कोशिश करती है, लेकिन वह उन तक नहीं पहुँच पाती है, उन उसको वह नहीं खा पाती है। वैन मतलब वह वो जो V A I N vain का मीनिंग होगा यहाँ पर कि वह जो प्रयास करती है उसके सारे प्रयास व्यर्थ हो जाते हैं। वैन का मतलब होता है हमारे प्रयास व्यर्थ हो जाना किए हुए। फिर उसके बाद जब वह बहुत अटेम्प्ट्स करती है, मतलब बहुत कोशिश करती है, प्रयास करती है, उसके बाद उसको क्या रियलाइज़ होता है, मतलब अनुभव होता है कि वह उन अंगूरों को तक नहीं पहुँच पाएगी और वह उसे नहीं खा पाएगी और वह वह जगह छोड़ देती है, वहाँ से चली जाती है। क्या कहते हुए जाती है कि यह अंगूर बहुत खट्टे हैं, यह अंगूर तो खट्टे हैं, सौरो मतलब खट्टे हैं, और अगर मैं इन अंगूरों को खाऊंगी तो मैं सीक मतलब बीमार हो जाऊंगी। ऐसा कहकर वहाँ से वह चली जाती है। अब इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिली? यह शिक्षा मिली कि जो चतुर लोग होते हैं वह हमेशा अपनी कमजोरी छुपा लेते हैं। इसलिए अगर आपको भी कोई चीज़ नहीं आती है या आपसे नहीं हो रही है तो आप अपनी कमज़ोरी को किसी को मत बताइए, शो मत करिए, क्योंकि हमारी कमज़ोरी का कभी कोई फ़ायदा उठा सकता है या हम पर हंस सकता है, हमारा मजाक उड़ा सकता है। इसलिए हमें अपनी कमज़ोरी कभी किसी को नहीं बतानी चाहिए कि मुझे यह नहीं आता या मैं यह नहीं कर सकता, वरना लोग आपका फ़ायदा उठा लेंगे। लेकिन अगर आपको लेकिन यदि आपको पढ़ने में मन नहीं लग रहा है तो ये कोई आपकी कमज़ोरी नहीं हुई, यह तो आपको करना ही होगा कि आपका पढ़ाई में आपको मन लगाना पड़ेगा। ठीक है, तो आप सारे बच्चे अच्छे से पढ़ते रहिए और मेरी कहानियाँ सुनते रहिए और नई नई चीज़ें सीखते रहिए, और मैं आपके लिए इसी तरह से अच्छी अच्छी कहानियाँ लेकर फिर से आऊँगी। तब तक के लिए सभी प्यारे बच्चों को बाय बाय।